ये एक लॉन्ग पेंडिंग डिमांड थी, काफ़ी दिनों से डिमांड थी कि बताया जाए कि nitin singhania को पढ़ना कैसे है। तो आज मैं जो है दो चार मिनट में आपको बताऊंगा कि nitin singhania को पढ़ना कैसे है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये देखना है कि कौन सा एडिशन पढ़ना है। अभी जो एडिशन चल रहा है nitin singhania का वो चल रहा है थर्ड एडिशन, उसके पहले जो चल रहा था सेकंड एडिशन। कोई मेजर चेंजेस नहीं है, कुछ नहीं है, एक्स्ट्रा इमेजेस वगैरह हैं। आपके पास अगर सेकंड एडिशन है तो आपको थर्ड एडिशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, और अगर आपके पास कोई एडिशन नहीं है तो कृपया आप जो है थर्ड एडिशन ले लें। सेकंड ये क्वेश्चन है कि ये बुक तो बहुत बड़ी है, बहुत बल्कि है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पहले ही डिस्क्लेमर दे दूं, नहीं, बुक जो है बिल्कुल बल्कि नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा इमेजेज हैं और इसका जो बुक का जो है ना क्वालिटी बहुत हाई क्वालिटी है, बहुत मोटे पेजेज हैं, थिक पेजेज हैं। एक बात तो ये। दूसरी बात ये कि बहुत ज़्यादा मार्जिन दिया हुआ, जब बुक को खोलेंगे ना तो टेक्स्ट बहुत कम है, राइट? तो टेक्स्ट बहुत कम है, इमेजेस बहुत ज़्यादा हैं, पेजेस बहुत थिक हैं, तो बुक कोई बल्कि बल्कि नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए पढ़ना कैसे ये देखते हैं। देखिए बुक को चार सेक्शन में डिवाइड किया गया। सेक्शन ए में विजुअल आर्ट है, सेक्शन बी में परफॉर्मिंग आर्ट है, सेक्शन सी में कल्चर ऑफ इंडिया है और सेक्शन डी में जो है कुछ अपेंडिसेज हैं, उसमें कई सारी चीज़ें जो हैं साथ में दी गई हैं। तो इसमें चार सेक्शन है, सेक्शन ए बी सी डी। चले आइए सेक्शन ए पे, मतलब कि विजुअल आर्ट्स पे। इसमें टोटल चैप्टर जो है, टोटल चार चैप्टर हैं। पहला चैप्टर है INDIAN ARCHITECTURE,SCULPTURE AND POTTERY। ये चैप्टर मैं आपको डिस्क्राइब नहीं कर रहा, ये चैप्टर आपको पूरा पढ़ना है। यूपीएससी इसमें कई बार जो है बहुत डीप क्वेश्चन पूछ ले रही है। दैट मीन्स कि आप आपका जो nitin singhania है उसका फर्स्ट चैप्टर जो है INDIAN ARCHITECTURE,SCULPTURE AND POTTERY, आप उसको पूरा कंप्लीट पढ़ोगे ए टू जेड। लास्ट में इसमें जो है कुछ मिसलेनियस दिया हुआ है तो उस पर थोड़ा सा कम फोकस रखोगे, लेकिन जो बड़ी बड़ी चीज़ें दी हुई हैं, इमेज के साथ दी हुई हैं, पूरी करनी है। सेकेंड चैप्टर जो है इंडियन पेंटिंग है, इसका आपको कंप्लीट अच्छे से पढ़ना है। इसमें खास करके जो प्री हिस्टोरिक पेंटिंग है और क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन पेंटिंग है, ये ध्यान देना है। बाकी जो प्रिंसिपल्स ऑफ पेंटिंग है वो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, तो वो सेक्शन पे कम ध्यान दोगे आप, राइट। लेकिन लास्ट में जो फोक पेंटिंग है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो pre historic, classification of Indian painting और फोक पेंटिंग, इस पर यूपीएससी बार बार क्वेश्चन पूछ रही है और बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। थर्ड चैप्टर है इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स, बहुत क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन कई बार जो है मसूलीपट्टनम वगैरह वाला क्वेश्चन आ जाता है। तो हैंडीक्राफ्ट्स ऑन क्लोथ भी पढ़ना है, लेकिन वेरियस टाइप ऑफ टॉयज नहीं पढ़ने हैं, ध्यान नहीं देना है, स्टोन वेयर नहीं पढ़ना है, और एम्ब्रॉयडरी क्राफ्ट जो है एक बार देख लीजिएगा ना, बाकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फ्लोर डिजाइन वगैरह आपको ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, एक बार गो थ्रू करिए, गो थ्रू करिए, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि हैंडीक्राफ्ट ऑन क्लोथ क्या है वो वहाँ पे ध्यान देना है। तो इंडियन हैंडीक्राफ्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है इसकी, फर्स्ट चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बीच में, हाँ, आपका जो फोर्थ चैप्टर है UNESCO list of tangible world heritage sites in India, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें कुछ अगर रिसेंट एडिशन हुआ होगा तो आप उसको विकीपीडिया से ऐड कर लीजिएगा। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो इंडिया है, इंडिया में है, उनको जानने की बहुत जरूरत है। Legal status of designated sites वगैरह ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, क्राइटेरिया जो है ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये लिस्ट और लोकेशन बिल्कुल याद रख लीजिएगा, उनकी स्पेशलिटी बिल्कुल याद रख लीजिएगा। ये हो गया आपका विजुअल आर्ट।
सेक्शन बी में परफॉर्मिंग आर्ट है। परफॉर्मिंग आर्ट में आपका क्या क्या है, चैप्टर फाइव, चैप्टर फाइव से लेके चैप्टर टेन तक यहाँ पे हैं। तो चैप्टर फाइव में आपका इंडियन म्यूजिक है, देखिए हिस्ट्री ऑफ इंडियन म्यूजिक पढ़ना है, एनाटॉमी ऑफ इंडियन म्यूजिक थोड़ा सा पढ़ना है, क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन म्यूजिक बिल्कुल पढ़ना है, आपका जो semi classical styles of Hindustani music है बिल्कुल पढ़ना है, फोक म्यूजिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मॉडर्न म्यूजिक आप नहीं पढ़ेंगे, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आप नहीं पढ़ेंगे, फोक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आप नहीं पढ़ेंगे, and modern developments in music आप नहीं पढ़ेंगे। कम्युनिटीज रिलेटेड टू म्यूजिक एक बार देख लीजिएगा, sorry sorry communities related to music बिल्कुल नहीं देखना, सॉरी, ठीक है, नहीं देखना है। आप जो है यहाँ पे आपका क्लासिकल और जो साउथ वाला म्यूजिक है, कर्नाटिक, ये सब देखें, फोक म्यूजिक देखें, और जो है मॉडर्न म्यूजिक के बाद वाला चैप्टर जो है कम इंपॉर्टेंट है, नहीं है इंपॉर्टेंट। फिर आता है Indian dance form. Indian dance form में बैकग्राउंड जानना है, बिल्कुल जानना है, एस्पेक्ट ऑफ डांस जानना है, वो भी जानना है। इंडियन क्लासिकल डांस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और फोक डांसेज ऑफ इंडिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो डांस वाला चैप्टर जो है पूरा कंप्लीट करना है। चलिए आइए चैप्टर सिक्स पे, इंडियन थिएटर। इंडियन थिएटर में जो देख रहे हैं आप क्लासिकल संस्कृत थिएटर पढ़ना है, बिल्कुल पढ़ना है, फोक थिएटर भी पढ़ने हैं, मॉडर्न इंडियन थिएटर, थिएटर जो है वो नहीं पढ़ना आपको, ठीक है। तो क्लासिकल संस्कृत पढ़ लीजिएगा, फोक पढ़ लीजिएगा, मॉडर्न को छोड़ दीजिएगा। Chapter eight Indian puppetry important नहीं है, बहुत विजन में हर जगह पढ़ाते हैं, हर बार पढ़ाते हैं, आज तक क्वेश्चन नहीं आया। बोमाला कट्टा कहाँ कहाँ आंध्र प्रदेश का क्या क्या नाम है अजीब सा, आज तक कुछ नहीं आया, तो इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिए, लेकिन मान के चलिएगा कि रिवीजन करने की जरूरत नहीं है। इंडियन सर्कस चैप्टर नाइन नहीं पढ़ना है, बिल्कुल इग्नोर करना है इसको, ये चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है, राइट। उसके बाद चले आइए chapter ten UNESCO list of intangible cultural heritage, ये कुछ सारे लिस्ट दी हुई यहाँ पे, रिप्रेजेंटेटिव भी पढ़िएगा, और यहाँ पे जो आपकी हेरिटेज ऑफ ह्यूमैनिटी जो आपके कंट्री में है इंडिया में, मतलब कि ये इंटेंजिबल कल्चर, ये चैप्टर आप पूरा पढ़ेंगे, राइट, पूरा पढ़ेंगे। अब आते हैं section C culture of India पे। कल्चर ऑफ इंडिया में देखिए ग्यारह से लेकर टोटल ट्वेंटी फोर चैप्टर है, भरा पड़ा है ये। पहला जो चैप्टर है लैंग्वेजेस इन इंडिया है, ये पढ़ना है। क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन लैंग्वेज पढ़ना है, ऑफिशियल लैंग्वेज भी पढ़ना है। आप इंडिया में क्या है जानना चाहिए ना। क्लासिकल लैंग्वेज पे क्वेश्चन पूछ चुका है यूपीएससी एक दो बार। और जो नेशनल ट्रांसलेशन मिशन है ये आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन एंशिएंट स्क्रिप्ट्स ऑफ इंडिया ये वाला पढ़ना है। रिलीजन इन इंडिया मैंने पूरा चैप्टर लिखा हुआ, चैप्टर बारह आपको पूरा कंप्लीट पढ़ना है, कुछ नहीं छोड़ना है। बहुत डीप क्वेश्चन आते हैं, फैक्चुअल आते हैं, आपको पढ़ के जाना पड़ेगा। इंडियन लिटरेचर भी आपको पढ़ के जाना पड़ेगा पूरा का पूरा। स्कूल्स ऑफ फिलोसफी छोटा सा चैप्टर है, पूरा पढ़ के जाइए, क्वेश्चन कभी भी आ सकते हैं। इंडियन सिनेमा जो है चैप्टर फिफ्टीन आपको नहीं पढ़ना है। Chapter sixteen science and technology जो है एंशिएंट इंडिया में उसकी बात हो रही है, तो इसमें जो mathematics, medicine, physics and chemistry, ship building वगैरह कभी क्वेश्चन नहीं आया, नहीं आता है। आप इसको चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं, और आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम होगा तो उनके जो फेमस आपके मैथमेटिशियन पुराने थे या मेडिसिन वाले थे या फिजिक्स केमिस्ट्री वाले थे, नाम देख लीजिएगा, उनका काम पे मत जाइएगा आप, ठीक है। Chapter seventeen calendars in India, इसको कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए ऐसे भी जानना चाहिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि इंडिया में कौन सा कैलेंडर चलता है, साक चलता है या विक्रम संवत क्या चलता है। Fairs and festival of India जो है इसमें आप Religious secular festivals of north east और फेयर, ये सारा आप कंप्लीट करोगे, क्वेश्चन आता है, हर साल आ रहा है ऑलमोस्ट। तो फेयर्स एंड फेस्टिवल्स जो 18 चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट करना है। अवार्ड्स एंड ऑनर्स जो चैप्टर है कि कौन कौन से इंडियन गवर्नमेंट अवार्ड देती है आपको नहीं पढ़नी है, क्योंकि करंट अफेयर जो आता है उसमें अवार्ड वगैरह मेंशन रहते हैं, ये नहीं पूछते कि कौन सा अवार्ड होता है, कितने टाइप का अवार्ड होता है, परमवीर चक्र क्या होता है, ये सब यूपीएससी के क्वेश्चन नहीं होते। चैप्टर 19 को आप नहीं पढ़ोगे स्टैटिक वाला। लॉ एंड कल्चर ये आप पढ़ोगे, इसमें जो है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो ये चैप्टर आपको जो लॉ एंड कल्चर ये वाला कंप्लीट पढ़ना है। उसके बाद देखिए मार्शल आर्ट्स इन इंडिया, इस पर यूपीएससी थांगटा से लेके कलियारी पट्टू दोनों पूछ चुकी है। चैप्टर 21 आप कंप्लीट पढ़ोगे, पता नहीं किसी यूट्यूबर ने बोला कि नहीं पढ़ना है, दो क्वेश्चन यहाँ से तो डायरेक्ट आए हैं, पढ़ना है। कल्चरल इंस्टीट्यूशन ऑफ इंडिया आप नहीं पढ़ोगे, यहाँ पे आपको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, साहित्य अकादमी वगैरह जो भी है ये सब आपको नहीं जानना है, इससे कोई डायरेक्ट इंस्टीट्यूशन से क्वेश्चन नहीं बनता। Coins in ancient and medieval India पढ़ लीजिएगा, इस पर यूपीएससी ने एक बार मेंस में क्वेश्चन पूछा था 2017 में। Indian culture abroad, Indian culture abroad जो है इसको आप नहीं पढ़ोगे, राइट, इसको आप नहीं पढ़ोगे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं कि अब्रॉड में इंडियन कल्चर क्या हो गया, थोड़ा बहुत वहाँ पे कुछ टर्म वगैरह मिले तो एक बार गो थ्रू करिएगा, ऐसे इसको नहीं पढ़ना है। अब चले आइए लास्ट सेक्शन में, सेक्शन डी में, जिसमें कि अपेंडिसेज हैं। आपके जो पहले चैप्टर थे कितने थे, 24 तक चैप्टर थे, राइट। अब लास्ट में जो अपेंडिसेज हैं वो भी एक तरह का चैप्टर ही हुआ, इसमें 5 चैप्टर हैं, अपेंडिक्स क्यों डाला है मुझे पता नहीं। इसमें पहला जो चैप्टर है कि दिल्ली की क्या हिस्ट्री है, सिटी ऑफ सेवन सिस्टर्स, ये आपको नहीं पढ़ना है, दिल्ली पे इतना क्यों फोकस करोगे। भक्ति एंड सूफी मूवमेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप कंप्लीट पढ़ोगे। फेमस पर्सनैलिटीज ऑफ इंडिया आप नहीं पढ़ोगे, इसमें कल्चरल जो पर्सनैलिटीज हैं सुब्बा लक्ष्मी वगैरह ये सब दिया हुआ, ये सब यूपीएससी का इंटरेस्ट नहीं है। जो हिस्टोरिकल आपके मॉडर्न हिस्ट्री में पर्सनैलिटीज है वहाँ पढ़नी है, आपका कल्चर से रिलेटेड पर्सनैलिटी नहीं पढ़ना है। कल्चरल प्लेसेज ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल देख लीजिएगा, इसमें बहुत अच्छे अच्छे प्लेसेज बताए हुए जो कि आपको एक अच्छा रिवीजन का यहाँ पे मौका मिलेगा, और आर्किटेक्चर वगैरह भी बताया हुआ वहाँ पे क्या कैसा है, तो कल्चरल प्लेसेज ऑफ इंटरेस्ट देख लीजिएगा। और रिसेंट ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो है ये चैप्टर देख लीजिएगा, इसके बाद जो करंट अफेयर में आया हुआ रहेगा वो भी देख लीजिएगा। तो ये हुआ आपको कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। अब प्रायोरिटी विजुअल आर्ट वाला जो सेक्शन है उसमें सबसे पहले आप पढ़ोगे Indian painting chapter, chapter 2 पढ़ोगे। क्यों पढ़ोगे? क्योंकि हर जगह जहां भी आर्किटेक्चर है वहां पे पेंटिंग है, तो पहले माइक्रोस्कोपिक चलो, ये बहुत इंटरेस्टिंग भी है, तो आप पेंटिंग जो है सबसे पहले पढ़ोगे, सारे लोकेशन का क्वेश्चन आता है डायरेक्ट। पेंटिंग जब आप समझ जाओगे तो उसके बाद आप INDIAN ARCHITECTURE पे चले जाओगे, ठीक है। तो ये हो गया 1 आपका पेंटिंग और 2 पे हो गया आपका INDIAN ARCHITECTURE, राइट। ऐसे नंबरिंग कर देता हूँ, इंडियन पेंटिंग जो है 1 पे रहेगा और INDIAN ARCHITECTURE जो है 2 पे रहेगा, 2 पे रहेगा। इसमें बता रहा हूँ विजुअल आर्ट में, है ना। हैंडीक्राफ्ट वगैरह कम इंपॉर्टेंट है तो यूनेस्को जो आएगा थर्ड पे आएगा, और हैंडीक्राफ्ट में जो मैंने आपको बताया जितना पढ़ना है उसको फोर्थ पे रख दो। ये हो गया विजुअल आर्ट का ऑर्डर, ओके। अब परफॉर्मिंग आर्ट का ऑर्डर देखिए, आपको इंडियन म्यूजिक पढ़ना पड़ेगा पहले, तभी आप डांस को समझोगे। तो इंडियन म्यूजिक वाला चैप्टर 1 पे करोगे, इंडियन डांस फॉर्म जो है 2 पे करोगे समझने के लिए, है ना। फिर जो है चूंकि आप डांस और म्यूजिक कर लोगे तो इंडियन थिएटर को समझ पाओगे, क्योंकि वहां पे यूज होता है ये सारी चीजें, तो थिएटर को थर्ड पे करोगे। इंडियन पपेट्री मैंने आपको पढ़ने के लिए नहीं बोला है, याद रखिएगा, इंडियन सर्कस पढ़ने के लिए नहीं बोला है। तो और लास्ट में मैं बोलूंगा कि यहाँ पे यूनेस्को का जो list of intangible cultural heritage है वो पढ़ना है।
तो ये जो चैप्टर एट है और चैप्टर नाइन जो है, मैं बोल रहा हूँ कि नहीं पढ़ने हैं। चैप्टर फाइव, सिक्स, सेवन और टेन पढ़ने हैं, इस ऑर्डर में पढ़ने हैं, one two three four. Section C culture of India में क्या ऑर्डर होनी चाहिए? देखिए पिछले में आपने जो है डांस और म्यूजिक सीखा था, उसी से रिलेटेड है martial arts in India. Martial art जो है इंडिया का, वो भी थोड़ा डांस वगैरह से रिलेटेड है, ऐसी कलाकारियाँ होती हैं। तो अच्छा रहेगा कि जो आप मार्शल आर्ट है वहाँ से शुरुआत करो, पहले कर लो, क्योंकि पिछले वाले में आपने डांस वगैरह पढ़ा हुआ है। तो मार्शल आर्ट सबसे पहले पढ़ लेना। उसके बाद आप जो है फेयर एंड फेस्टिवल पढ़ लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फेयर एंड फेस्टिवल बार बार स्ट्रेस दे रहा हूँ। अब ये पढ़ लेने के बाद आप क्या करोगे, इंडिया में जो रिलीजन है उसको पढ़ोगे और बहुत डीपली पढ़ोगे, बहुत ध्यान से, ठीक है। रिलीजन पढ़ लोगे तो जो आपका उससे लिटरेचर रिलेटेड है वो पढ़ लेना। उसके बाद जो है फिलोसफी देख लेना इंडिया की, छोटा सा चैप्टर है। लास्ट में लैंग्वेजेज में चले जाना, ये डिफिकल्ट चैप्टर है, लंबा सा चैप्टर है और यहाँ से फिर भी जो है इंपॉर्टेंस है इसकी। अब यहाँ क्या नहीं पढ़ना है इस सेक्शन में, आपको यहाँ पे इंडियन सिनेमा नहीं पढ़ना है, राइट। आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी मैंने पढ़ने के लिए नहीं बोला, आपकी इच्छा हो तो एक बार देख लेना। कैलेंडर्स इन इंडिया पढ़ना है, सॉरी कैलेंडर्स इन इंडिया को जो है आप कितने नंबर पे रखोगे, छः तक हो गया था ना, कैलेंडर्स जो है आपका सात नंबर पे आ जाएगा, right. Okay, fairs and festival बता ही दिया। अवार्ड्स एंड ऑनर्स नहीं पढ़ना है, लॉ एंड कल्चर पढ़ना है, तो इसको जो कितने पे आप रखोगे, आठ पे रखोगे लास्ट में, राइट, आठ पे रखोगे। कल्चरल इंस्टीट्यूशन इन इंडिया मैंने नहीं पढ़ने को बोला है। क्वाइंस पढ़ने को बोला था, वो कितने पे रखोगे, नौ पे रखोगे, ठीक है। और इंडियन कल्चर अब्रॉड जो है मैंने आपको नहीं पढ़ने को बोला, तो याद रखिए यहाँ पे आपको नौ चैप्टर पढ़ने हैं, ऑर्डर बता दिया मैंने आपको। यहाँ मैंने बोला था अपेंडिक्स में आपको दिल्ली वाला नहीं पढ़ना है, फेमस पर्सनैलिटीज ऑफ इंडिया नहीं पढ़ना है, ये दोनों चीज़ें नहीं पढ़नी है। तो क्या पढ़ना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, भक्ति एंड सूफी मूवमेंट पढ़ना है, क्योंकि पिछले बार आपने रिलीजन वगैरह पढ़ लिया ना, तो अब भक्ति एंड सूफी मूवमेंट पढ़िए। फिर जो है आप थोड़ा सा कल्चरल प्लेसेज ऑफ इंटरेस्ट पढ़िए और लास्ट में जो है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन पढ़िए। तो ये हो गया सेक्शन वाइज, लेकिन ओवरऑल किस सेक्शन की शुरुआत करोगे वो भी बता दे रहा हूँ। आप जो है सबसे पहले परफॉर्मिंग आर्ट से शुरुआत करोगे, ये सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है, डांस म्यूजिक ड्रामा वगैरह चलेगा। उसके बाद जो है आप, आप ये वाला जो था कल्चरल वाला, कल्चर ऑफ इंडिया वाले में लैंग्वेज रिलीजन जो मैंने बताया यहाँ पे ऑर्डर, उसको फॉलो करोगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिलीजन से हर बार क्वेश्चन आते हैं आपके बुद्धिज्म और जैनिज्म से खास करके। वहाँ पे आप क्रिश्चियनिटी वगैरह को, इस्लाम को थोड़ा इग्नोर कर सकते हो, उससे क्वेश्चन नहीं आता डायरेक्ट। और उसके बाद जो है आप फर्स्ट सेक्शन में चले जाओगे, सेक्शन ए में विजुअल आर्ट में, और वहाँ पेंटिंग आर्किटेक्चर पढ़ लोगे। हैंडीक्राफ्ट पे थोड़ा कम फोकस करोगे, लेकिन एक बार फिर भी गो थ्रू कर लेना। और लास्ट में जो है अपेंडिक्स वाले चैप्टर कर लेना। तो ऐसे करनी है nitin singhania पूरी। आपको अच्छा लगा हो तो जो आप इस चीज़ को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और जो को एस्पिरेंट है। बाकी आप वीडियोस देखते रहिए, आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye.